नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका नोकी तक यूट्यूब चाहिल के इस नई वीडियो में दोस्तों आज किस वीडियो हम लोग डिसकस करने वाले हैं बिहार के सभी थाना में होने वाली सीधी भरती के बारे में बिहार के जो मुख्य सचिब है उनके द्वारा जो है फर्मा बिहार के लिए जिसका फर्मान जो है बिहार के मुख्य सचिब के द्वारा जारी कर दिया गया तो एक जोब की अच्छी ऑपरिचुरिटी मिनने वाली है अगर आप लोग भी चाहरे थे कि आप अपनी जो गौर्ण्मेंट जोब है उपने बिहार में करें या आप किसी भी बिहार में जोब करने में इंटेस्टेट हो तो आप इस वेकंसी के लिए अपलाई कर सकते हैं पूरी इंफरमेशन बताने वाला हो इस वेकंसी से लेटेर कैसे क्या करना होगा कौन-कौन कैंडिडेट होंगे क्वालिफिकेशन क्या माईगी जाएगा एक्चुली यह जो है इस वेकंसी के लिए काफी टैम से बात हो रही थी वही हो चुकता था वेकंसी और इस वेकंसी के बारे में अब जो है बता दिया गया कि अब जादर डेले नहीं चलेगा पूरी इनफरमेशन क्या है अब इस वीडियो में जानने वाले उससे पहले मैं आप रोगों से कहना आपको description मिल जाएगा आप चाहे तो हमारी टेलीग्राम के चैनल को जोईन कर सकते हो link description मिल जाएगा एक बार जाकर चेक जरूर कर लेना तो बिना किसी देरी के सबसे पहले मैं उस update पर ले जारा चाहूंगा यहां बता दिया गया है कि देशारा चाहि भाटि से की जारी इस तरह काम बैहार के लाब और जो यतने भी स्टेट है उस स्टेट में जो भी computer operator की जो requirement होती है थाना में जिसमें हाइटेक के लिए जो की जाती है वो सारा already कर दिया गया लेकिन बिहार इसका में बहुत ही पीछे चल ला है यहाँ बता गया कि राज़े में अपराधियों और अपराध पर नज़े रखने के साथ ही अनुसंधान में समुची सायोग के लिए सीसी टी एनस के लिए यानि Crime and Criminal Tracking Network सिस्टम तयार किया जा रहा है परन्तु राज़े में अब तक करीब 150 क्राव रूपया खर्च करने के बाद भी अब तक इसका काम अधूरा ही रह गया अब राज सरकार ने से अपरेल तक पूरा करने की कोशिश की है यानि यह जो वेकेंसी जो आपकी होगी वो अपरेल तक ही आप आएगी अभी फिलाल कोई उमीद नहीं है लेकिन काम को है जल से जल बता दिया है कि जल से जल किया जाए एंग अप्रेल तक जो है इसको पूरा करके जो है शुरू कर दिया जाए ठीक है इसके बारे बता दिया गया है तो अगर आप इस department में जोब करने में इंट्रेस्टेड हो तो आपको थोरा सा और इंतजार करना पड़ सकता है इतला टाइम आपने इंतजार किया बस अप्रेल तक आपको इंतिदार करना पर सकता है जायन चलना फैप मार्च के बाद अप्रेल आने बला यहां पर बताया गया है कि इस काम को पहले जिम्मेदारी है यह बताया गया था इसके लिए कंपनी चेंड की जिम्मेदारी बेल्टरोन को दी गई थी बिहार बेल्टरोन को जिम्मेदारी सौपी गई थी रिकुर्मेंट के लिए लेकिन अब बेल्टरोन से यह जिम्मेदारी लेकर पुलिस मुख्याले को सौप दी गई है तो जो भी रिकुर्मेंट का प्रोसेस हो वो किसके दुवरा किया जाएगा इसके लिए शुरू में 250 क्रोड रुपे का अनुमान रखा गया है करीब डेड़ साल बीतने के बाद भी इसका काम अभी चल ही रहा है यहां पर देख सकते हैं कितने राज्यों में बताया गया है कि अब तक महज 2 जीलो पटना और नालंदा में ही शुरू किया गया था राज यह आप कभी वेकंसी आप कर सकते हैं जिसका इंतजार अगर आप लोग करना चाहें तो कर सकते हैं अब यहां पर देख सकते हैं आमीर सुभानी जो है अपन मुख सचिप ग्रह विभा के उनकी तरब से जो है यह लेटेस्ट अपडेट आया है तो आई होब कि अगर आपने इतना वेट किया तो थोड़ा साप और वेट कर लें इस वेकंसी के लिए अपलाई जरूर करना जैसे ऑफिशल नोटिफिकेशन आता है कि अपलाई करने का आप अपलाई कर सकते हैं जो पोस्ट जो होगी वह कंप्यूटर ओपरेटर की पोस्ट होगी तो अप्प्यूटर सब्सक्राइब कर लेन अगर आपकी कोई सुझाब हो कुछ कहना चाहते हो इस लेटेड अपकी कोई राय हो तो आप कमेंड बहुत हो बॉक्स में जुरूर बताना फिलाल आज के लिए तना ही थैंक्यू सो मच और यह जो मैंने अपडेट दी है यह लेटेस्ट अपडेट है आज ही का अपडेट से आप चुह चाहें तो इस न्यूज को पूरा पढ़ सकते हो परभात खबर का है इसका लिंक डिस्क्रिप्श फिल्म दे दूँगा पढ़ना चाहें तो पर सकते हो थैंक्यू सो मच